हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको समरिटन गर्ल ये 2004 की ड्रामा कॉरियन मूवी एक्स्प्रिन करने वाला हूँ इस मूवी में दो फ्रेंड्स को यूरोप जाना होता है इस मूवी के डारेक्टर कीम की दूख है यानि के बहुत ही बढ़ी है ये मूवी अच्छे मैसेज के साथ अच्छे लेसंस हमें सिखा कर जाती है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ड होती है और हमें दो फ्रेंड्स दिखती है जो इंटरनेट कैफे पर चैटिंग कर रही होती है ये दोनों जो है ये हमारी मेन कैरेक्टर है इसमें से एक का नाम है जैयंग और दुसरी का नाम यूजिन यहाँ पर जैयंग अपने फ्यूचर क्लायंट से बात कर रही होती है ये इसके साथ सोने वाली है तो पैसे वेगरा ये सब डिसाइड करते है यूजिन और जेयंग ये दोनों अच्छी फ्रेंड्स होती है इन दोनों को मिल कर यूरोप जाना होता है इसके लिए इने पैसे चाही होते है इस वजे से जेयंग प्रोस्ट्यूट्ट थी जिसका नाम वसुमीतरा था जब भी कोई आदमी उसके पास जाता था तो बुद्ध पर वो बिलीव करने लग जाता था उनका वो शिष्य बन जाता था और बुद्ध इसम् के जो भी सब ख्याल है उनसे वो जीने लग जाता था जेयंग केती है कि वो उसे इतना प्यार देती थी कि अब उसे गौड़ पर बिली होने लग जाता था जैयंग को भी यूजिन इसी नाम से पुकारे इससा लग रहा होता है जैयंग को भी वसुमित्रा की तरह ही बनना है एक जगा पर जाकर ये दोनों क्लाइन के वेट करती है फिर जैयंग का क्लाइन आता है और ये दोनों होटेल में चले जाते है यूजिन के पास एक डायरी होती है इसमें क्लायन के नाम नंबर होते है और इनके पास अब कितने पैसे आ चुके है इस सब का हिसाब होता है जैंग अपने क्लाइन के पास जाती है और यूजिन को अगली बिल्डिंग से वेव करती है थोड़ी देर माद यूजिन को दिखता है कि पुलिस आ चुके है जैंग को भी पता चल जाता है कि उसकी बिल्डिंग पर रेट पड़ी है तो एक्जिट से वो निकल कर नीचे आ जाती है पुलिस भी इन दोनों के पीछे भागते है पर ये भागते भागते बहुत आगे पहुच जाते है इन्हें हो पकड़ने पाते है इसके बाद ये पार्क में आते है और डिस्कस कर रहे होते है कि अब इनके पास कितने पैसे है ये कैलकुलेट करते है कि एक काई प्लेंट दीकिट के पैसे इनके पास है जेंग कहती है अगर मैं उसे बात नहीं करूँगी तो मैं सही से connection नहीं बना पाऊंगी मैं इस सिर्फ पैसो के लिए कर रही हूँ ऐसा मुझे लगेगा जो भी टाइम जेंग अमने client के साथ गुजारती है उसमें उसे real connection ढूणना होता है हमने देखा है कि उसे वसुमित्रा की तरह ही बनना होता है यूजिन फिर जेंग को बात्रूम में लेकर जाती है उसे साफ करती है जेंग कहती कि अब बस हो गया यूजिन कहती कि वो बहुत ही घटी आदमी है तो मैं सही से मुझे साफ करना है यूजिन को बुरा लग रहा होता है कि उसके वज़े से यह सब जेयों को करना पड़ रहा है जेयं कहिती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे भी करने में मज़ा आ रहा है इसलिए मैं कर रही हूँ इसके बाद हम देखते हैं कि दोनों पाक में जाते हैं कुमते फिरते मज़ा करते हैं यूजिन अपने फादर के साथ अकेली रहती है सुबा जब वो उठती है तो उसके फादर उसके लिए ब्रेकफास्ट अगरा बना कर लाते हैं यूजिन को उठाने के लिए म्यूजिक लगाते हैं उसके headphone उसके कान में लगा देते है यूजिन से उसके फादर बहुत ही प्यार करते है यूजिन की मदर पहले ही गुजर गई है फादर यूजिन को जब school में छोड़ने के लिए जाते है तो पूरे world में इसे अलग-अलग stories उसे सुनाते है यूजिन इतना ध्यान नहीं देती फिर भी यह सुनाते है इस बार यूजिन और जैंग मिलती है तो यूजिन कहती है कि मुझे बहुत ही अलग लग लग रहा है जैंग कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है मुझे तो सब कुछ सही लग रहा है यूजिन कहती है कि मैं सब पैसे समालती हूँ और तुम्हें यह सब करना पड़ता है जेंग कहती है प्लीज ऐसा मत सोचो फिरसे हम इस बारे में बात नहीं करेंगे यूजिन कहती है कि इस बार उससे तुम बात मत करना ये एक जगा पर करेंगे यूजिन कहती है कि अब तुम मुझ पर भी लाइन मत मरो इस बारे मेरे मेंवार्या इसा कुछ भी नहीं था जेंग कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं था वो बहुत ही अच्छा आदमी था मुझे comfortable महसूस कराने के लिए उसने मेरे लिए गाना भी गाया था यूजिन को बहुत ही बुरा लगता है तो जेंग समझ आती है जेंग कहती है कि अपसे मैं उनसे कुछ भी बात नहीं करूँगी यूजिन जब इस बार इसे clean कर रही होती तो कहती है कि मुझे दूसरा आदमी तुम्हें कोई touch करे है यह अच्छा नहीं लगता यूजिन जेंग से बहुत प्यार करती है उसे लग रहा था कि जेंग उस musician से प्यार करने लग गई है इसके बाद ये दोनों एक दूसरे को किस करती है यह हमें दिखता है ये दोनों school के बाद एक shop में जाते है वह एक machine होता है जिसमें अपनी photo निकाल सकते है यहाँ पर ये दोनों इंडियन्स की तरह कपड़े पहन कर photo निकालना जाती है और ये photo निकालती भी है एक्चुल में पठानी लग रहा है पर ठीक है इसके बाद हम फिर से देखते है कि जेंग फिर से एक client की साथ है ये building में है और ये उस पर नजर रख रही है अचानक से यहाँ पुलिस आ जाते है पर इस building में अब escape करने के लिए कोई भी रास्ता नहीं होता जेंग के रूमें पुलिस पोच जाते है पर जेंग को पगड़ा नहीं जाना होता ये खिड़के के ऊपर खड़ी हो जाती है पुलिस उसे कहती है पुलिस ऐसा मत करो यूजिन भी भाहा से चिलाती है कि पुलिस अंदर चली जाओ पर जेंग किसी की भी नहीं सुनती वो भाहा से जम कर देती है जेंग के सर पर बहुत बड़ी चोट आ जाती है पर फिर वी वो conscious होती है यूजिन उसे अपने कंदे पर बिठाती है और हॉस्पिटल लेकर जाती है हॉस्पिटल में उस पर इलाज स्टार्ट हो जाता है पर डॉक्टर कहते है इसके पैरेंट्स को तो में बुलाना चाहिए यूजिन के पास इसके पैरेंट्स को कोई भी नमबर वेकरा नहीं होता इसके डायरी वो चेक करती है पर कोई भी उसे नहीं मिलता Eugene shower में जाती है और सब blood वेकरा पोचती है इस shower में ही हो रोने लग जाती है वो अपने आपको ही blame कर रही है ये जब Jayang के पास आती है तो Jayang अब जरा होश में और उसकी treatment हो चुकी है Jayang Eugene से कहती है कि प्लीज मेरे client को बुला दो जो musician था, जिसने उसे अच्छे से treat किया था, इसे मरने से पहले उसे मिलना है Eugene पर musician को call लगा थी है, उसे कहती है कि प्लीज यहाँ आजाओ जेंग के साथ क्या हुआ है यह सब उसे पता थी है, पर यह musician आज काम कर रहा होता है, तो इसे मिलने नहीं वाला होता जेंग के थी कि प्लीज तुमारा पता मुझे तो, मैं वहाँ उनगी, यह वहाँ उसे मिलने के लिए जाती है, उसे convince करना चाती है, पर यह मानता नहीं Eugene नी musician की insult की थी, इसी वज़े से अब यह इसे बात नहीं करना चाता Eugene को मालूम है, यह musician उसे चाहता था, इसी वज़े से अब अपने आपको, वह उसे सोब देती है यह दोनों intimate हो जाते है, और इसके बाद यह देंग के पास जाने वाले होते है यह hospital पहुचते है, पर इने देर हो चुकी होती है, देंग मर गई होती है मरने के बाद भी, इसके चेहरे पर smile ही होती है Eugene रो रो कर बुरा हाल करते थी है, थोड़े दिन गुजर जाते है Eugene ने जो सब पैसे कमाए थे, इससे वो देखती है यह diary और बैसे लेती है, और इससे जलाने की कोशिश करती है इसके mind में idea आता है, और अमना mind यह change कर लेती है इससे लगता है कि जैंग ने यह सब पैसे लिए है, अगर यह बैसे उसके client को फिर से वापस कर देगी तो यह prostitution नहीं माना जाएगा जैंग सचमोश में इन सब लोगों से connection मनाना चाहती थी, अगर उसने यह कर दिया तो उसे शान्दी लग सकती है योजिन अपने आपको यह blame करती है, तो उसे लगता है कि यह करना सही हो सकता है यह mortel में जाती है और client को बुलाती है client जब इसके साथ intimate हो जाता है, तो बहुत ही खूश होता है इस client को यह Jagang की तरह ही लगती है यह कहती है कि Jagang मर चुकी है, और इसके बाद इस client को सब पैसे वापस कर देती है इसके बाद हमें देखता है कि एक दूसरे एक लाइन के पास भी आई हुई है एक लाइन भी बहुत ही खोश हो जाता है यह कहता है कि मैं तुमारे लिए बहुत ही थैंक्फुल हूँ यूजिन भी कहती है कि मैं भी थैंक्फुल हूँ ये कहता है मैं मर नहीं जाता तब तक मैं तुम्हें याद रखूंगा यूजिन के फादर जो होते है ये पुलिस होते है यूजिन जिस होटेल में होती है उसके opposite होटेल में ही उसके फादर आते है वह एक murder हो जुका होता है इसके फादर जब खिड़की से देखते है तो यूजिन एक क्लाइट के साथ होती है इन्हें इस पर बिल्यू नहीं हो पाता ये होटेल के बाहर बैटते है और इन पर नजर रखते है यूजिन वहाँ से चली जाती है और उसका जो क्लाइट था इसका पीछा उसके फादर करते है इस client को रस्ते में रोक लेते है फादर कहते है कि अब मैं तुमसे कुछ questions पुछूँगा अगर तुमने मुझे सही से answer ने दिया तो मैं तुम्हें पंच करूँगा यह कहते है कि तुम अब कहा थे यह पहले बोलने रहा होता रात में हमने दिखता है कि फादर यूजिन के रूम में आये होए होते है और उसे देखकर सोच रहे होते है कि इसने ऐसा क्यों किया होगा यूजिन को फादर जब स्कूल में छोड़ने के लिए जा रहे होते तो आग जिस तरह से वामेशा से स्टोरी सुनाते है वैसे सुना नहीं रहे होते यूजिन कहती है कि आज क्यों नहीं सुना रहे है उसके फादर कहते है कि तुम सुनती कहा हो यूजिन कहती है मैं सुनती हूँ प्रीज मुझे सुनाओ ये फादर कहती है कि तीन फ्रेंड्स थी यूजिन कहती है कि कोई मिराकल हो जाए ऐसा मुझे लगता है इस स्टोरी को आप याद रखना इस मूवी का एक बहुत अच्छा प्लॉट पॉइंट है आज फादर अपने जॉब पर नहीं जाने वाले होते है ये स्कुल के बहारी खड़े होते है और यूजिन कहा जा रही है इस पर वो नज़र रख रहे होते है यूजिन एक मॉटल पर जाती है और अपने एक लाइन का वेट करती है उसके फादर बहारी खड़े होते है और सब लोगों को पूछ रहे होते क्या तुम मोटल में जा रहे हो यानि कि उस आदमी को उसे ढोड़ना होता है एक आदमी उन्हें मिल भी जाता है तो यह कहते है कि मेरे साथ तुम बेठो उसे ड्रिंग्स देते है फादर इस क्लाइन्ट से कहते है कि अब तुम यहाँ से चले जाओ ये आदमें भी समझ जाता है कि एक कुछ डेंजरस है और वहाँ से निकल जाता है रात में फादर अपने फ्रेंड के साथ एक होटेल में आये हुए होते है वहाँ पर कुछ लड़किया होती है ये लड़किया यूजिन की ही एज की होती है इसका जो पार्टनर होता है ये इस लड़कियों पर लाइन मारने लग जाता है इनसे वो बात्षीत करता है और उन्हें वो ड्रिंक ओफर करता है इन लड़कियों के बॉइफ्रेंड सिर्थ वहाँ थे ये लड़किया इसकी कम्टेंट उनके पास करती है ये लड़के कहते है कि एक परवर्ट है उसे वहाँ से निकल जाने के लिए के लिए ये पुलिस ओफिसर ही है तो इन सब लड़कों को सबक सिखाना चाता है फादर अपने बार्टनर को रोकना चाता है पर ये बार्टनर रोकने नहीं वाला होता इसे स्लैप करता है ये बार् पतर फादर उठाते हैं और गाड़ी का काश फोड़ते हैं यूजिन और क्लाइंट दोनों डर जाते हैं और वहां से निकल जाते हैं इस क्लाइंट का पीछा फादर करते हैं और नेक्स दिन उससे मिलते हैं यूजिन के पास आता है और जान जाता है कि यूजिन के फादर हों फादर से भी जादा इसकी age है इसकी building फादर देखते है और यही रुखते है यह आदमी अपनी balcony से देखते है तो इसका कौन सा flat है यह भी उससे दिख जाता है फादर फिर इसकी घर में आ जाते है यह अपनी family के साथ dinner कर रहा होता है इसमें इसकी बेटी भी होती है जो यूजिन के ही age की होती है फादर इसे मारने लग जाता है family कहती है तुम इसे क्यों मार रहे हो फादर कहता है कि आपने बेटी की उम्रे की लड़की के साथ तुम्हें इस सब कर रहे थे कि तुम्हें कोई शरम नहीं आई इसके बाद फादर यहां से निकल जाता है और एक लाइन बहुत ही शर्मेंदा होता है इसकी वाइफ इससे question पूछने लग जाती है पर इसका कोई भी answer इसके पास नहीं होता इससे बहुत पच्चता होता है यह building से jump मार कर खुद कुशी कर लेता है इसके बाद ट्राफिक में फादर फस जाते है यूजीन आगी चली जाती है जिस आदमी के वज़े से ट्राफिक हुई होती है फादर इससे बहुत मारते है यूजीन जहाँ पर गई होती है वहाँ जब फादर पहुचते है तो अपने एक लाइन के साथ intimate हो चुकी होती है इसके बाद एक लाइन ट्वाइलेट में जाता है तो उसके पीछे फादर चले जाते है फादर को अब बहुत ही गुसा आ जाता है और इस क्लाइन को मार मार कर उसका murder वो कर देते है यूजिन को थोड़ी देर में लगता है कि कुछ गड़ बढ़े देखने के लिए जाती है तो रोने लग जाती है आगे चलकर उसके पास जो डाइरी थी वो फेक देती है अब जेहं के सब clients को उसने पैसे दी दिये है यूजिन जब घर वापस आती है तो उसके फादर सब फूड वेगरा पैक कर रहे होते हैं फादर के थे हैं कि मदर के ग्रेव को हम विजिट करकर आते हैं मदर के जो ग्रेव हैं एक mountain पर है वहाँ वह जाना चाते हैं सब फूड वेगरा पैक कर लेते हैं और वहाँ चले जाते हैं यहाँ पर आकर फादर रोने लग जाते हैं उ कर यही सो जाते हैं, यूजीन बहार निकलती है, सब पत्थर विगरा चाक किया लगाती है, गाड़ी अब यहाँ सी निकल जाती है, अब शाम हो चुकिए है, और यह बहुत दूर है, तो वे घर नहीं जा सकते, एक जगा पर यह रात के लिए रुकने वाले होते हैं, जिस जो सब किया है, इसके फादर को पता है, उसे मालूम है, ये दोनों घर जाते वक्त एक शौक पर रुखते हैं, फादर अंदर होते हैं, तो यूजिन गाड़ी की स्टीरिंग देखने लग जाती है, गाड़ी चलाते कैसे हैं, ये उसे बहुत क्यूरेसिटी होती है, फादर आ यूजिन जब आगे जाते हैं, तो उसके फादर उसे पीछे से आकर मार देते हैं, और वही गार देते हैं, ये जो सब है, ये उसका सपना ही था, ये जब सच्चूच में उठती है, तो उसके फादर ने एक वे क्रियेट किया होता है, यहाँ पत्थर होते हैं, इनसे फाद फादर को लेकर चली जाती है यूजिन को खुद से इगाड़ी से अब घर जाना पड़ेगा मुवी के बीच में फादर ने यूजिन को स्टोरी सुनाए थी जिसमें लड़कियों को लगा था कि सब कुछ तबाह हो गया है और वैसा कुछ भी नहीं हुआ था फादर ने फादर को मिली थी और उने सब कुछ पता चल गया था जब वह इस रिवर के पास आये तो थोटा सा रसता फादर ने उसे बना कर दिया पैरन्स हमारे लिए हमेशा सही ही चाते है थोटा सा रस्ता हमें वह देते हैं पर इसके बाद गिर समल कर इस रस्ते पर चलना ये हमारे decision होता है, मूवी के last में Eugene Gardie अटक अटक कर थोड़ा trial और error के साथ यह आगे बढ़ती जाती है, यह थोड़ी दलदल में भी फर्ज जाती है, वर हमें पता है कि यहां से वो निकल पाएगी यह मूवी यही end हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी लेकर आधर है तो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकोन दबाना में मत भूलिए वे फेसे में लेंगे और यह नहीं मूवी साथ तब दे के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखे